सल्मान खान और आमिर खान की एक फिल्म के बराबर थी, रवीना टंडन की 15 मूवीज की फीज, एक्ट्रिस ने सालों बाद किया खुलासा, नब्बे के दशक की फेमस अदाकारा रवीना टंडन अपने बेबा का अंदाज के लिए काफी जानी जाती हैं, हाल ही में फिल्म के लिए काफी जानी जाती है, निर्माता अरबाज खान की फिल्म पटना शुकला को लेकर अदाकारा रवीना का नाम इस समय लगातार सुर्खियां बटोर रहा है, इस मूवी में एक वकील के किरदार में रवीना ने अपनी चाप छोड़ी है, हाल ही में रवीना टंडन न किस तरह से जमीन आस्मान का फर्क रहता था, रवीना टंडन इंडिस्ट्री की वो अदाकारा है, जो किसी भी मसले पर बिंदास तरीके से अपनी बात को रखने के लिए जानी जाती है, हाल ही में दिये इंटर्व्यू में रवीना ने करियर के शुरुआती दौर में अपन अपनी फीस सल्मान खान और आमिर खान जैसे एक्टर एक मूवी के लिए उतना चार्ज करते थे, दरसल उस दौर में फिल्मों में अभिनेतरी से ज्यादा अभिनेता को तवजों दी जाती थी, तो जाहिर है कि उनकी फीस ज्यादा होना बनता था, हालांकि अब जमाना दल गया है,